हेलो एन वेलकम बैक गाइस टू अ न्यू वीडियो ओफ पी एनेस एग्रो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं पी एनेस एग्रो का मेडिकल जहां पे आपको पशूओं के लिए खासकर बकरों के लिए और पॉल्टरी में मुर्गियों के लिए काफी सारी मेडिसिन्स मिल जाएगी सप्लिमेंट्स भी मिलेंगे तो आपको दिखाते हैं हमारे पास क्या क्या आवेलेबल है यह है मल्टी स्टार मल्टी विटामिन लिक्विड यह इससे ग्रोथ एनांस होती है और जानवरों में जो विटामिन्स की और मिनेरल्स की कमी होती है उससे वो भी पूरी होती है यह है टॉपी के और का स्प्रे टॉपी के और स्प्रे यह है ओरल वाला अगर मुँ में च्छाले है जबान पे कड़ गया है कुछ जानवर को खाने नहीं हो रहा है तो आप यह स्प्रे मुँ पे मार सकते हो यह सेफ है मतलब अगर बकरा चाट भी लेता है खार भी लेता है तो उसको तकलीफ नहीं होगी और फिर दूसरा है विस्प्रेक स्प्रे इसमें जो है ये मस्टेटिस के लिए है जब अगर बकरी का गाय भैस का थन कड़क होने लगे उसमें सूजयन आ जाए या फिर उसमें दर्द हो तो आप ये स्प्रे मार सकते हो यहाँ पर है हमारे पास एंडरोटास एंडरोटास ये एंटिबायोटिक है और ये कफ के लिए काम आती है सरदी के लिए काम आती है एंडरोफलक्सेसिन तो आप ये भी मंगवा सकते हो, अगर आपको जरुवत पड़े तो, यहां है निमोवेट इंजेक्षिन, यह पेन किलेर इंजेक्षिन है, दर्द के लिए जो इंजेक्षिन लगाया जाता है, यहां पर है क्लोमिक वेट, जो है, यह डी वार्मर है, बकरे के पेट के कीड़े और बाहर के बॉड़ी के external parasite, जो जू पिस्सू है, वो भी मर जाएगे, तो यह काफी फाइदे वाला है, नेक्स्ट है, PNS का Nutri Power Gain, यह बकरो का वजन बढ़ाने वाला powder है, 100% natural है, safe है, steroid free है, और इसमें कोई भी side effect नहीं है, इससे बकरो का वजन guarantee बढ़ता है, और यह weight booster ह यहाँ पर है, Monosaf 2 gram और Monosaf 1 gram, जो अक्सर pneumonia में injection लगाया जाता है, यहाँ पर है high tech, Ivermectin, यह भी parasites के लिए, जो पेट के खीड़े रहते हैं, उसमें काम आता है, पेट के खीड़े मानने की दवा, आगे जाएंगे तो Mary Queen है, Mary Queen सबसे जादा use होती है, पोल्टरी में, गाय बहस बकरी को भी दे सकते हो, यह एंटी पायोटिक है, एंडो फ्लोक्सेसिन, सर्दी बुखार और खासी के लिए, उसके आगे हम देखेंगे, यहाँ पर है हमारे पास शारको फिरॉल, शारको फिरॉल जो है, बहुत अच्छा सप्लिमेंट है, इससे आपके जानवरों को क रोवी प्लेक्स, विर्बैक का लिक्विट सप्लिमेंट, यह काफी फाइदे करता है, पोल्ट्री में, सबसे ज़्यदा पोल्ट्री में जाता है और फिर गाय भैस को भी यूज होता है, बकरों का भी, लिक्विट ग्रोथ सप्लिमेंट है, खासकर पोल्ट्री में यूज ह और यहां पर देखेंगे तो औस्टोवेट है, औस्टोवेट को पता है, औस्टोवेट के फाइदे, केल्चम टॉनिक है, यूट्रिवाइब है, यह यूट्रस को क्लीन करने के लिए, और गाय बहस बकरी जब बच्चा दे देती है, तो उसको साफ करना है उसकी, उसका है यहां पर यह सखम पर घंग बढ़ाया को जाता है कोई बधन पर जखम हो जाए तो वहां पर कीड़े बहcciones Państwo पर लगा सकते हो, मकी बैटती है, तो जान्वर परिशान होता है, खुजाता है लौठच बार Robbie तो लोरेक्जन स्प्रेय मानना है फिर आगे जाकर देखेंगे तो बायो ट्रिम है ये लूज मोशन में काफी अच्छी काम आती है गोली ये है टॉल्फिनामिक एसिड बोलस टॉल्फिनामिक एसिड जो पें के लिए रहे और इसमें कोई स्टेरोइड नहीं है तो ये अच्छी दवा है पें के लिए ये बोलस है मतलब गोली आती है और ये जो था ये इंजेक्शन है यहाँ पर देखेंगे तो हिमालिया 32 है जो चूरन जैसा रहता है डाइजेशन इंप्रूव करता है जानवरों का यहाँ देखेंगे तो हमारे पास ब्रोटोन है जो लिवर टॉनिक है विर्बैक कमपनी का इससे लिवर की हेल्थ इंप्रूव होती है जानवर की भूग भी बढ़ती है एपेटाइड भी बढ़ती है नीचे देखेंगे तो हमारे पास है निलजान, निलजान भी पेट के कीड़े मारने के लिए, विरबैक का है, डी वार्मिंग का लिक्विड, इस साइड हम देखेंगे, तो हमारे पास, मल्टी स्टार एच है, मल्टी स्टार एच में, विटामिन एच बायोटीन की कॉंटिट ही ज़्यादा रहती है यह तुछ फीकिया एक्षफ्छ फीलप में अच्छा फीड सपलिमेंट है एल्फ इंप्रूव करने के लिए एक्जा पर यह भी यूट्रूर ख्लीन के लिए बच्छादानी साफ करने के लिए और उसको वापस रिस्टोर करने के लिए उसकी health improve करने के लिए काम आता है बकरी गायबरस को दिया जाते है घोडों को भी देते हैं यहाँ पर है पोल्टरी की मेडिसिन यह है लिक्सन पाउडर जाता तर पोल्टरी में यूज होता है अल्मोस्ट 90% लोग जो है इसको पोल्ट्री में ही मांगते हैं, इससे जो वाइट कलर की बीट होती है, लूज मोशन होते है मुर्गियों को, वो ठीक होता है, नेक्स्ट हम देखेंगे, तो यहाँ पर टाइलोसिन टार्टरेट है, जो C.R.D. की प्रॉबलम होती है, ट्रॉक्स पाउडर, C.R.D. की प्रॉबलम मतलब जो जानवर सास लेके, रेस्पिरेटरी गले की प्रॉबलम होती है, सास की, उससे मरते हैं, तो यह पोल्ट्री में ब उखार में काम आता है, उसके आगे है जेंटामाइसिन इंजेक्शन, जो सबसे ज़्यादा पॉल्ट्री में यूज होता है, और बाकी दूसरे जनरल, बहुत सारे चीज़ों में काम आता है, जेंटामाइसिन, एंटिबायोटिक है, काफी सारी बीमारियों के इलाज इसमें फिर है टाइलोसिन, जो रानी खेत की बीमारी में काम आता है, इंजेक्शन, यहाँ पर वेमेरल है, वेमेरल तो आपको पता ही है, यहाँ पर हम देखेंगे, तो यहाँ पर रूम इंफला है, यह हाड एंड सॉफ टीशू की पेन, स्वेलिंग, सुजन को कम करने के लिए, इसके पीछे हमारे पास है टॉपी के और स्प्रे, जो जखम पर मारा जाता है, अगर कई जानवरों को जखम हो जाए तो उसका इलाज, और आगे चलके देखेंगे तो यह फेंटास प्लस है, यह प्रेगनेंसी सेफ डीवार्मिंग है बकरियों के लिए, यहाँ पर है जादा अनाच खा ले, तो आप गेस्टीना दे सकते हो यह फिर ब्लोटोसिल दे सकते हो, ब्लोटोसिल भी हमारे पास अविलेबल है, यहाँ पर अलबोमार है, सबसे ज़्यादा फेमस डीवार्मर, इस साइड डेखेंगे, तो हमारे पास 3D RED, यह नया खून बनाने के विटामिन B, B12, B6, तो जो नर्वस सिस्टम में उसको इंप्रूफ करता है, इस साइड पे सिफलॉक्स है, और विरबैक का एक नया टेबलेट है, रैस्यू फीड, जो जानवर को भूख नहीं लगती है, भूख बढ़ाने के काम आता है, भूख बढ़ाने में बायो इसमें टैजोबैक्टर में, जो काफी अच्छा एंटिबैोटिक है, काफी वाइड रेंज की बिमारियों में ये काम आता है, इंजेक्शन जैसे निमोनिया है, और जब बुखार बहुट टाइम तक उतर ही नहीं, अलग-अलग दवाव से, तब आपको इंटरसेफ लगान एमॉक्सिलीन, सौडियम, सल्बैक्टर, सोडियम इंजेक्शन ये, जख्म बरने के काम आता है, यहां पर हमारे सामने है, मैक्स टॉल, टॉल-म्यमिक्सीिड इंजेक्शन, जो पें कीलर इंजेक्शन है, इस जगे, इस इस डेखेंगे तो, आएवर मेक्टीन है, हाइट ट प्रेट के कीडे मारने के काम आता है हमारे पास हीमेक्स का जो जखम बरने के लिए जखम पे लगाया जाता है ओइन्मेंट उसका बड़ा डबब भी है आगे देखेंगे तो डायरोग का पाउडर है जो लूज मोशन के लिए अईरवेदिक मेडिसीन है लूज मोशन रोकने के लिए और फिर ओपर के साइड देखेंगे यहाँ पर मैलोनेक्स प्लॉस बोलस है जो बुखार में दी जाती है गोली रूचा मेक्स का छोटा पाउच है 20 ग्राम का जो डाइजेशन इंप्रूव करता है और बकरे का एपिटाइड भी बढ़ाता है भूग बढ़ाता है और यहाँ पर किस्किन किस्किन जो है यह ट्यूब यह ओइन्मेंट जानवरों को फंगस इंफेक्शन हो जाए सकीन पर सफेद सफेद फंगस लग जाता है कभी-कभी तो उसमें काम आता है कीटो प्रोफिन इंजेक्शन जो है यह बुखार और हलका पेन किलर है यह इंजेक्शन भी काफी अच्छ है तो काफी सारी मेडिसिन PNS में अवेलेबल है यह बाइरोसिन है यह सर्दी का इंजेक्शन है तो अगर आपको इसमें से कोई भी मेडिसिन की जरुवत हो तो आप कॉंटेक्ट कर सकते हो स्क्रीन पर दिये गए नमबर पर